और जोगिक प्रसिशन संथानों के विवसाय बिल्डर विशे सद्धान्ती की पाठ चर्या पर अंके आज का प्रसंग एडवांटेज आप कैस मेटल आर्क बिल्डिंग एंड मोट साप मेथड पर हम आज आप से चर्चा करने वाले हैं या आपको प्रसिशन प्रदान करने व आज का प्रसंग एडवांटेज़ आपके सब्सक्राइब प्रसंग का प्रसंग प्रसंग है इस प्रसंग प्रसंग पर जैसा कि आप देख रहे हैं स्क्रीन पर आप यह बेडलिंग हो रही है लेकि नाम दिया हुआ है गैस मेंटल और बिल्डिंग अब परिचे हो जाएं गैस मेंटल आर्ग वेल्डिंग का कि गैस आर्ग गैस मेंटल आर्ग वेल्डिंग क्या है कि इसे कहते हैं गैस मेंटल आर्ग वेल्डिंग यह एडवांस वेल्डिंग तक्मिक है यह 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 एक आधुनिक वेल्डिंग है और इसकी विशेश्था यह है कि प्लेटो और चादरों को जोड़ने की सबसे पुट्टम किरिया है गैस मेंटल आर्ग वेल्डिंग के द्वारा हम प्लेटों और चादरों को जोड़ सकते हैं कि इस पॉइंट बार करें क्योंकि इसमें वेल्डिंग जॉइंट बेस मेंटल के समान ही होता है वेल्ड मेंटल की सुरच्छा के लिए शीलिंग गैसे यानि सुरच्छात्माग गैसे जैसे सियोटू गैस आज इको प्रियोग में लाया जाता है कि गैस मेटल आर्ग मेंडलिंग को मेग या मैग के नाम से भी जाना जाता है अच्छो आप थोड़ा इसके तीछे का भी अधन कर लेते हैं अर्थार इसके इतिहास पर एक नज़र डार लेते हैं विए इसका प्रियास है लें गैस मेटल आर्ग वेडलिंग के जो सिधान और थे वो 19 सभावदी के सुर्वात में बनाए गए थे मतलब गैस मेटल आर्ग मेडलिंग के सिधान नहीं सभावदी के आरंव में यह बनाए गह conflict और बढ़ते बढ़ते 1920 में गैस मेटल आर्म मेल्डिंग को पी और नॉबेल जनर्रल एलेटिक के नौरा फिर डवलप किया गया था दिक्षित किया गया था और सही रूप में इसको 1940 में थेरस तथा नाम थेरस मेटल विल्डिंग के लिए डिवलप किया गया था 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 नाम फेरस की धातुमों की बेंडलिंग कर सकते तो या करने लगे तो मतलब लोग नाम फेरस मतलब अलोग लोग माइल इस्टील अलोग इसमें लोहा नहीं होता है जैसे एलमूरियम तापर प्रास और कि बढ़ते क्रम में 1950 और 1960 के दसक में इसका उन्नत तरीका यानि और बहतर तरीका विक्षित किया गया जो हमारे देश की इंडिस्टी के लिए बहुत भीयोगी से दूआ है कोई देश जभी विकास करता है जब उसकी इंडिस्टी विकास करती है या इंडिस्टी में नहीं टेक्नोलोजी का प्रयोग किया जाता है गैस मेंटल आर्ट में कुछ उपकरण भी लगाया जाते हैं अब उपकरणों के बारे में उनके विशे में जानकारी कर लें पॉइंट है पावर सप्लाई को बैलिंग करते हैं इसके लिए हमें पावर की जुरुक होती है और साथ इनर्जी की जुरुक होती है और वह पावर कर से लेते हैं में करने के जहान रहें में करने के लिए हमें आवर मसीन से लेना पड़ता है यह मसीन है अधार की इसी वोल्टर जनेटर से इनका प्रियोग करते हैं हम टारिक मेन सप्लाई से बेलिक नहीं कर सकते हैं क्योंकि मेन सप्लाई में वोल्टेज ज्यादा होता है और करेंट कम होता है इसके लिए हम मशीनों का प्रियोग करते हैं कि मसीनों के द्वारा हम बोल्टेज कम कर लेते हैं और करेंट बढ़ा लेते हैं नेक्स्ट पॉइंट की बात करें लिए और बेंडिंग गन और गेस सप्लाई जहां से हम गेस सप्लाई लेते हैं आधी छोटे मोटे कर लगे होते हैं जैसे सीओ टो स्लेंडर रेगुलेटर और फ्लोवीटर अब पावर सप्लाई पावर सप्लाई में के लिए जो मशीने प्रयोग की जाती है वो कांस्टन बोल्टेज टाइप की होती है जैसे रेक्टिफायर दिशी मोटर जनरेटर यह हम प्रयोग करते हैं इनसे हम पावर सोर्च पावर लेते हैं इनमें बेंडिंग के समय बोल्टेज चट करने होते हैं कि यह मशीने दो सो से पांसों प्रयोग कर सकते हैं अब इसका नाम वायर फीडर यूनिट क्यों है वायर में इस एलेक्टोर यानि इलेक्टोर वायर इसे वायर क्यों कहते हैं क्योंकि इसमें फ्लक्स नहीं लगाएं कि और इसMag一定要े那么 मआ जाता है और जिसमें फ्लक्स लगा जाय को गident वायर रो जाता है को यहायर फीडर कि इसपा है कि एक पहत्ılपूड स्कार की अहीं है कि तो ड city अरकल वेलिंग में आप अई है और मोटर के द्वारा आटोमेटिक बेंडिंग तर पहुचता रहता है और शीद्लिंग ऐसे पावर सप्लाइग और के द्वारा ही सिल्लिंग ऐसे आप स्क्रीन पर यह चित्र देख सकते हैं इसके पुछ भागों के नाम लिखे हैं जैसे वायर रील, वायर, इनपुट गाइड, अशेमबली, सेंटर गाइड, इंसर्ट, गाइड आउट्पूट गाइड इंसर्ट आउट्पूट गाइड वायर फीड एंड पावर केवल प्रेस्ट एड्जस्टिंग स्कूरू वायर फीड रोल्स गेर वाक्स इन्पूट गाइड आज इसके नाव में अब बात की जाएं बेर्लिंग गन को का जाता है तोकि गन की तरह बनी हुई है इसलिए बेर्लिंग गन का जाता है लेकिन इसका दूसरा भी नाम बेर्लिंग तार्च भी है नाइस इसकी जो बाड़ी होती है वह मैटालिक होती है मैटल की बनी होती है तता नोजल सिरामै दात्त की बनी होती है तंदर से ही इलेक्टूर्ड वायर जो वेल्लिंग टॉर्च है उसी के अंदर से इलेक्टूर्ड वायर, करेंट केबल, सेडलिंग गैस, अर्थास सियोटू, आरगन, आधि प्रवेश करके टिप पर पहुच जाती है कांट्राक्टिप गैन के बीच में लगी होती है, जिसमें इससे इलेक्टूर्ड वायर बाहर आता है, बेल्लिंग टार्च होगी, उससे इलेक्टूर्ड वायर, यानि वायर के रूप में, जिए हमारा इलेक्टूर्ड होगा, वो वायर के रूप में होगा, वो बाहर आता है और जाब पर वेड्लिंग करना सुरू करते हैं वेड्लिंग गन के तीन महत्त पूर्ण कारे होते हैं वेड्लिंग टार्स कहें या वेड्लिंग गन कहें इसके प्रभुक तीन काम है जैसे सेओं करता करता है करताथ हसुटो गैस्ति को और दूसरा या वेड्लिंग करेंट की आप प्र-द्स नहीं लगा है हम अलग और या ृठाश सकते हैं क्योंकि यह क्यों यो वायर के रूप में इसमें फ्लक्स नहीं लगा है हम झादसले कि इसले सरी तोर वायर को अ को उससे हम वंधोर कई फिले को फ्लेश क्ते हे जैसा कि आप। पाइगों के नाम लिखे हैं बेरिंग एलेक्टोर, करेंट कांटेक्ट त्यूब, नॉजल, गन स्विच, गन हैंडेल, कैस्ट त्यूब, कंपोजित केवल और एलेक्टोर गाइड त्यूब अब बात कर लिया है, गैस अप्लाइब, तो गैस मेटल आर्ट मेल्डिंग में, जब जाब को बेल्ड कर रहे होते हैं, जब जाब में बीज बनती है, उसे बीज को सुरच्छा प्रदान करने के लिए, सीरोटू सिलेंडर का प्रियों किया जाता है, बेल्ड मेटल का है, या जाब में बेल्ड करते समय, जो बीज बनती है, उसे बेल्ड मेटल कहते हैं, जो हम बेल्लिंग कर रहे होते हैं, जो बीज बनी होती है, उसे बेल्ड मेटल कहते हैं, तो गैस मेटल आर्ट मेटल को प्रोटेक्ट करने के लिए, यानि सुरच्छा प्रदान करने के लिए, सी स्यूटू गैस का प्रियोग किया जाता है गैस को प्रियोग करने के लिए कुछ सहाय कुक्रणों की आवस्षिप्ता होते हैं कुंच को छीै तो फियू टु सिलिंडर में यूज करते हैं या प्रियोग करते हैं उसको प्रियोग करने के लिए या उना कि यह उसके भी त्यू थायो को करने के जैसे टुटर में ते अरो हों में एड कि डेर극ियो क्यों लगाते हैं इसलिए लगाते हैं क्योंकि शीओ-टू गैस के ठंडी होती है बाहर आने पर उसे जमने का डर लेता है इसलिए प्रहीटर लगाते हैं जानी गैस पहले प्रहीटर से होकर से हे जाच पहुचेगी तो जो गैस थंडी होगी तो में प्रीहीटर के दौरा उसको सांवा नमस्ता में लाया जाता है इसलिए प्रीहीटर लगाया जाता है है इसके बाद आता है जो लिटर और रोगाए जाता है उसमें प्रेसर बताता है कि सिलेंडर में कितने प्रेसर से गैस है और उसके बाद आता है गैस फूला मीटर के बाद लगाते हैं वो इसलिए लगाते हैं कि उसमें किलो मीटर में पांच से 22-20-40 तक अंक लिखे होते हैं और वो यह दर्स आते हैं कि प्रति मिनिट लीटर एल पीम लीटर प्रति मिनिटर से गैस खर्च हो रहे हैं अर्थाट CO2 गैस प्रयोग करने के लिए हमें जरुत होती है सीओ टूचलेंडर की घर हीटर की दूचलेंडर की फिर विट लगाते हैं इसके बाद प्रयों ट्रॉल है कि अब महत्पूर्ण गैस, मेतल, आर्क, वेड़लिंग गैस, मेतल, आर्क, वेड़लिंग, गैस, मेतल, आर्क, वेड़ल्ण। मेतल तांप, पर तीन प्रकाफ से होता है। प्रस्ट पॉइंट ग्लोबुला ट्रांसपर दूसरा दिप या सार्ट सर्किट टांसपर तीसरा इस्प्रेश टालपर अब बात कर ली जाएं ग्लोबुला ट्रांसपर तो जब हम माइप दिश्टील की कर रहे होते हैं तो वेड्लिंग करते समय वेड्लिंग वोल्टेज 24 से 28 बढ़ाय जाते हैं कि अगिविए का वेस्टोर मेटल के संपरक से पहले हिसरां की मात्रा से पिखल जाता एक ज़ो मुद भूआर प्रॉपलेट एक्टोड के अंतिम भाग पर बनता है अर्थार जो इलकोड वायर होता है वो अंतिम भाग पर बून के रूप में बन जाता है इस प्रकार का मैटल सेमी साट सर के प्रांग पर एल आता है इस मेठट का प्रियोग प्रेट पोजिशन और जंडर पोजिशन आधी में किया जाता है जैसा कि आप इस्क्रीन पर इस चित्र देख सकते हैं एक ग्लोबलर ट्रांसपर का फिगर है कैसे इस प्रांसपर होता है मेंटल और लूड़ श्रीत कि अनौ़ी वाइं कि कणन नौजिसन पारशओर के नाम है कि उपर आपको दिखाए दे रहा है यह घंन नौजिल के नीचे करें को से लाइने दिख रही है यह सीडलिंग गैस है यह आर्ट को चारों तरफ से गेरे हुए है इसलिए गेरे हुए है कि बातावरण में डाइटोजन और आक्सीजन मौजूद है और वो वेल्ड मेटल को प्रभाइद करेंगी कि मारा जोर कमजोर कर देंगी इसकी लिए इस गयासों का प्रेव की अजलता है अब बात करें डीप और 60 सरके टंफर में तो मीग या मैग बेल्डिंग के लो वोल्टेक अर्थाट डीप या 60 सरके टंफर में वोल्टेक लो होता है अब इसका प्रियोड अकली सीट की बेल्डिंग में प्रियोग करते हैं इसमें पिगला हुआ इलेक्टौर्ट का वार ड्राप के ओपर में इस मेटल को इसफर्स करने के बाद ही अलग होता है हखा जिसका थ्योरी यह है कि कर सकते हैं प्रते कि श्टिति में या जाता है इसे जैसा कि आप देख रहे हैं एलेक्टोर वायर का अंतिम भाड कि पेस्ट मेटल के तुछ होने पर ही तो अब बात करें इस्प्रेट अब आप समझ रहे होंगे इस प्रेट का मतलब बता है इस्प्रेट आना आनी छोटी छोटी बुदेठ डालना इस्प्रेट को और इसका मतलब दालना है इसका मतले इस्प्रेट कान्म पर अरफद इस्प्रे इसानकर में एक इस ऑलाव एक पार के जाता है अध्यूंतिय निवह यूंचराय सब्सक्वार विए सब्सक्राइब अज़ाए और के बहुत जल्दी बेडिलिंग करें तो इसका अपयोग कर लेते हैं कि यल्दी बेडलिंग के लिए किया जाता है इसके टांफर के लिए हैवी करेंट की आवा सकता होती है यानि आई करेंट होगा तभी हमाना लेकोड़ वायर मून के रूप में पहुंचेगा इसमें आर्गन गैस्ट के साथ साथ 5% आक्सीजन भी प्रयोग की जाती है इसका प्रयोग अल्बॉनियम की थिरी में मुझे अधिक मोटी प्लेक्टों की बेडलिंग के लिए किया जाता है जैसा कि आप स्क्रीम बच्चेतर देख रहे हैं इसका नोजल एक्टोर वायर गैसी इस्ट्रीम आफ मेंटल स्प्रे टोप्लेट्स इसका बढ़ा है अब बात कर ली जाए महत्पूर है अच्छो आज का जो टाफिक था वो टाफिक यह था एड्वांटेज आप कैस्ट मेंटल आर्क वेलिंग के क्या लाव है और क्या हानिया है इस पर भी बात कर लीजा है व कि मेंटलिंग सभी इस्थितियों पर कर सकते हैं सभी पोजिशनों पर कर सकते हैं और इसका लाव यह है कि इसमें एलेक्टोर्ड वायर के रूप में होता है इसलिए जन्त खतम नहीं होता है इसलिए लिए रेट और वायर की डि striving करते हैं में क्या है ये खतम नहीं होता है इसलिए इसमें बेडलिंग स्पीड अधिक होड़ी इसमें एलेक्टोर वायर रोल के रूप में है फीर इसमें और जो आर्ट मेडलिंग करते हैं इसमें अधिक होती है और लंबी भीर भी लगा सकते हैं जो मैं आर्ट मेडलिंग एलेक्टोर हैं उसमें फीर फोली सी लगेगी और वायर के रूप में जो एलेक्टोर होता है उससे आप लंबी भीर लगा सकते हैं अठाग लंबी भीर बिना रुदी लगातार वायर प्रियोग होने के कारण लगाए जा सकती है इस प्रेज तांग करने पर याम याम एड़वलु की अपेच्छा अधिक पैनिटेशन प्राप्त कर सकते हैं कि मेलइंग करने का सचे बहुत हुद भाग है पैनिटेशन अगर आप पैनिटेशन अच्छा नहीं होगा तो हमारा बेल्डिंग जॉइन कमजोर होगा और वे डरं कम होने पर पैद लिंग EPA करण बिश्ता किसी की जाप पर अगर आप ज्यादा तो ज्यादा बीड लगाते हैं तो जलिए इस लिए लगाने पड़ते हैं इसलिए इसमें डिस्ट्राफ्टन होने के चांज कम है कि एक समागेरी पर बेडलिंग के लिए अच्छा बनाते हैं इस प्रक्रिया का उप्योग हर इस्थिति में किया जासे है जो समर्च आर्ग वेल्लिंग प्रक्रिया का यह ऐसी प्रक्रिया है जिसे कभी-कभी अन्य प्रक्रियाओं की तुल्ला में शीखना आसाल होता है अब इसकी कुछ थानिया है जो कुछ पॉइंट में दी हुई है जैसे गैस मेंटल आर्ग वेल्लिंग की जो मशीन है उसके जो टूल्स है वह बहुत महेंगे होते हैं इसमें छोटे-छोटी जगहों पर या छोटे-छोटे कोनों की बेलिंग करना कथी दोता है यह आउट जोर वेल्लिंग के विए उपियोगत नहीं है तक शरांच है का ठीक सब्सक्रांच है एडवांटे जान्य एंड मोट साथ मेटेट है हमको है आपको आदे जाने को मिले एक कैंस मेटनमग मुलिंग में इतनी दूल्ट होते हैं क्या-क्या उप्राणों होते हैं, कैसे-कैसे मेंटर्टानफर होता है, यहाद हम लोग रिशी का.